अलो दोस्तों कैसे हैं आप मैं हूं रिजवान और आप देख रहे हैं फैक्ट रिजवान एक्सपरिमेंट तो दोस्तों इस विडियो में हम इस ऑल कर डिब्बे से बहुत शांदार एक साउंड वक्स बनाएंगे और इसमें दोस्तों बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें बेस भी आएगा सबसे पहले हम इसके स्टीकर को हटा लेंगे और इसको अच्छे तरीके से क्लीन करके आपको दिखाते हैं दोस्तों यहां पे हमने इसको अच्छे तरीके से क्लीन कर लिया है और यहां पे एक 50 वाट का वूफर यूज़ कर रहे हैं जो दोस्तों बहुत ही शानदार तरीके से इसमें अच्छे तरीके से ये चलने वाला है तो सबसे पहले हम इस वूफर के कॉडिंग कट करने के लिए दोस्तों आप चाकूग का भी इस्तमाल कर सकते हैं या फिर आपके पास अगर होल सा हो तो दोस्तों होल सा से भी कट कर सकते हैं दोस्तों यह होल सा इसके अकॉर्डिंग आ रहा है तो हम इसको ड्रिल मर्स में लगा लिए हैं और इसको होल कर लेते तो चलिए दोस्तो हम आपको kit दिखाते हैं इसमें हम कौन सा kit यूज़ करने वाले हैं यहाँ पे दोस्तो यह 31 डूल चैनल जो की 8 वोल्ट से लेकर के 24 वोल्ट पे वर्क करता है इसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं लेकिन दोस्तो आपको इसके लिए 8 वोल्ट या फिर 24 वोल्ट जरूरी है तो आप इसका भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन दोस्तो इसमें Bluetooth नहीं है और इस कीट में दोस्तो हर चीज़ अवलेवल है मेमरी पेंडराइफ और साथ-साथ आउक्स का भी इसमें दिया गया है और यह Bluetooth कीट है और यह 5 वोल्ट पे काफी अच्छे तरीके से वर्क करता है तो हम इसी का यूज़ कर रहेंगे और सबसे पहले दोस्तो हम स्पीकर का कनिक्शन कर लेंगे और इसके बाद बैटरी का रेड और येलो यूज़ कर लिए हैं आप देख सकते हैं यह बहुत ही अच्छे तरीके से हमने इसका कनिक्शन कर लिया है स्पीकर का connection हम स्पीकर वाले वायर में connection कर लेंगे यहाँ पर दोस्तो आप double hoover का use कर सकते हैं यह भी दोस्तो dual channel का है तो यहाँ पर दोस्तो हम एक micro socket लगाएंगे ताकि दोस्तो हम इसे charging की मदद से इसको चला पाएंगे और फेर को इस master की मदद से इसको टाइट कर लेते हैँ अगर दोस्तो आप हमाने चैनल पे नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकउन को पोरे सक्कर लेते हैं चलिए दुश्तो इसको हुं कर लेते हैं बारिश की वजय से दोस्तों बैक्राउंड में आवाज आ रहे हैं दोस्तों इसकी आवाज बहुत ही अच्छी है अगर आप मुच्छा रगार हो तो एक लाइक कर शुच्छ लाइज जरूए थाइंक्यू